देश के प्रधानमंत्री के अध्यादेश को फाड़ने वाले राहुल अब सयाने हो गए हैं। प्रधानमंत्री को समझने में ही 10 साल लग गए राहुल गांधी को। modi की प्रताड़ना और शाह के चक्रव्यूह में घिरे राहुल ने सर पर रखा कांग्रेस का ताज उतारा और ऐसी सरपट दौड़ लगाई कि आधा समय भाजपाइयों को नए राहुल को समझने और परखने में लग रहा है। अपने एक नए परिचय की खोज में पैदल निकले हुए राहुल गांधी कहीं सड़क नाप रहे हैं तो कहीं बैरागी का जीवन जीते हुए दाढ़ी बढ़ा रहे हैं और समय से पहले ही उठकर कांग्रेसियों को जगा रहे हैं। बूढ़े नेताओं को अपने साथ दौड़ लगवाकर ये भी समझा रहे हैं कि जब शरीर थकने लग जाए तो नौजवानों को आगे लाएं, कांग्रेस को बूढ़ा ना बनाएं। और जवानों को समझा रहे हैं कि नेता जब थक जाएं तो वे खुद ही सत्ता की यात्रा से अलग होते चले जाएंगे और तब आप ही आगे आएंगे। कदमों की गति के इस इवेंट में राहुल कहीं बच्चों को गोद में उठा रहे हैं तो कहीं महिलाओं को हथेलियों पर बिठा रहे हैं, कहीं विकलांगों की साइकिल धक्का दे रहे हैं तो कहीं युवाओं से बतिया रहे हैं। modi पुराण गाने वाले चैनल भी अब मजबूरी में राहुल को गुल नहीं कर पा रहे हैं। यात्रा के कोई खास झगड़े झांटे भी उन्हें नहीं मिल पा रहे हैं। भारी कंजूसी के साथ राहुल के लिए वक्त खर्चने वाले चैनल अगर इस यात्रा से परहेज भी कर ले तो प्रिंट मीडिया और सोशल नेटवर्क पर राहुल गांधी हर दिन हर घंटे नजर आ रहे हैं। सड़कों पर निकले राहुल modi की मजबूरी का भरपूर लाभ उठा रहे हैं। modi विदेशों में जहां मजमा जमाते हैं, भारी सुरक्षा में ही गंगा घाट पर जा पाते हैं। केदारनाथ से लेकर सोमनाथ के मंदिर तक अकेले ही पहुंच जाते हैं। सेना के कैंपों में जाकर फौजियों के साथ दशहरा और दिवाली मनाते हैं। दुनिया के राष्ट्राध्यक्षों से मिलकर अपनी छवि को मजबूत बनाते हैं, लेकिन वो सड़कों पर जनता के लिए जनता के बीच पैदल नहीं आ सकते हैं, पैदल चल नहीं सकते हैं, आम लोगों से मिल नहीं सकते हैं। प्रधानमंत्री के कद और पद की गरिमा में घिरा उनका व्यक्तित्व केवल सभाओं तक सीमित होकर रह जाता है। वे मंच से जुबान की छलांग लगा सकते हैं, लेकिन सड़कों पर कदम नहीं बढ़ा सकते हैं। जो राहुल कर सकते हैं वो modi नहीं, और जो modi कर सकते हैं वो राहुल नहीं। लेकिन अब जाकर राहुल को समझ में आया कि वो क्या कर सकते हैं। राहुल दक्षिण bharat से उत्तर bharat तक पहुंच चुके हैं। कांग्रेस को लग रहा है कि उन्हें नेता मिल गया है और राहुल को लग रहा है कि उन्हें जनता मिल गई। राहुल ने भी ऐसी ही इवेंट कंपनी का हाथ थामा है जैसी कंपनियां modi के लिए काम करती हैं, प्रोग्राम बनाती हैं, कब कहां जाना है बताती हैं, मजमा जुटाती हैं और उनका गौरव बढ़ाती हैं। इवेंट तक तो राहुल पहुंच गए, लेकिन modi को अपनी निजी संपत्ति उनकी अपनी शैली है, उनके अपने जुमले हैं, उनका व्यक्तित्व और कृतित्व है।
modi इवेंट से नहीं, बल्कि जनता के सेंटिमेंट से जाने जाते हैं। बात को जन तक पहुंचाने और दिमाग में लाने के लिए शब्दों का चयन और जुबान की शैली बहुत जरूरी होती है। इतनी बड़ी भाजपा में अकेले पूर्व प्रधानमंत्री atalbiharibajpaye इसलिए लोकप्रिय थे क्योंकि वे कवि थे। शब्दों को गढ़ना और सादगी की माला में पिरोकर जनता को पहनाना उन्हें आता था। लेकिन वो राजनीतिक नहीं थे, इसलिए सत्ता पाकर गंवाना और उसे दोबारा सत्ता में आकर उसे ज्यादा दिन नहीं चला पाना उनका कालांतर बनकर रह गया। लेकिन modi कहना ही नहीं, करना भी जानते हैं। राजनीति के चाणक्य की तरह सत्ता का वन मैन शो बनना, पूरी पार्टी को अपनी उंगली की नोक पर रखना, जो कोई सोच नहीं सके वो निर्णय लेने की क्षमता रखना modi को आता है। लिहाजा राहुल को लोकप्रियता की प्राथमिक शाला से आगे निकलकर राजनीति की परीक्षा से गुजरना होगा। भाषा की शैली को समझना होगा, शब्दों को माला में पिरोना होगा और शातिर चालों के सहारे पैंतरों के लिए खुद को तैयार करना होगा, तब जाकर वो कांग्रेस का भविष्य बन पाएंगे। देर तो हो ही चुकी है, लेकिन अंधेर से बच पाएंगे।